हजारों सैनिक मर गए, उन्होंने अपने प्राणों की आहुति दे दी और उनके परिवार, उनके घर वालों ने आज तक उफ नहीं किया, गर्व महसूस करते हैं। और इनको पतली दाल मिल गई, गाढ़ी दाल नहीं मिली तो उन्होंने शिकायत कर दी। सुनिए, महाराणा प्रताप महाराणा प्रताप इसलिए महान है क्योंकि घास रोटी खाया, फक्र के साथ खाया,
ये वहीं दबाया जा सकता था, ये वहीं खत्म। ये
आर्मी का पैरा रूल ही
उन्होंने कभी
ये
अनुशासन है ना सर,
शिकायत नहीं की। नहीं,
ये क्या क्या
सिखाया
सेना, सुनिए,
शिकायतें सुनने को मिलती हैं?
अनुशासन जाता है।
ये आज तक ये मुद्दा नहीं बना, ये मुद्दा बना, ये मुद्दा बना दाल को लेके।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए वर्मा जी, पॉलिटिशियन को छोड़ दीजिए, मैं सेना की बात करता हूं।
क्यों?
बिल्कुल।
ये वही भारतीय सेना है जो एक मुट्ठी चने, एक मुट्ठी चने खा करके यहाँ का जवान एक हफ्ते तक लड़ता है। ये
ये सर दो
ये उसने
मुद्दा इसलिए आ गया, सुनिए मैं बता रहा हूं, ये मुद्दा इसलिए आ गया जब तेज बहादुर यादव जैसे जो सेना के लिए मोरली और इथिकली फिट नहीं थे, जब ऐसे लोग गलती से सेना में चले जाएंगे तो मुद्दे बाहर आ जाते हैं।
शब्द, दो शब्द सिखाए जाते हैं, एकता और अनुशासन।
मैं ये बोलता हूं, अरे एक सैनिक और प्रज्ञा ठाकुर की तुलना ही मत करिए सर।
जो जैसे भी जो भी है उनमें और प्रज्ञा ठाकुर में कंपैरिजन मत करिए सर। तेज बहादुर अपने नाम पर चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन तुरंत कैप्चर करने की कोशिश की और कैप्चर करने में इतनी कोशिश की अपना अपना अनाउंसमेंट होने के बाद कैंडिडेट का कैंसिल करके उसको दे दिया।
अजितेश, अजितेश देखिए, ये बड़ा सेंसिटिव मुद्दा है और मैं जितने भी एनालिस्ट हैं, टीवी एंकर हैं, राजनीतिक पार्टियां हैं, उनसे मैं भिन्न विचार रखता हूं।
हाँ। हाँ। हाँ।
देखिए है क्या, हमें सोचना चाहिए। तेज बहादुर यादव ने क्या किया, दाल पतली मिली साहब वीडियो बना के वायरल कर दिया। हाँ ठीक है, दाल पतली मिलने के कारण आपको अगर इतनी शिकायत है तो महाराणा प्रताप के बारे में आप क्या बोलेंगे? जिंदगी भर उन्होंने घास खाई, उन्होंने न कभी अपने देश से शिकायत की, न कभी अपने देश के जनता से शिकायत की।
हम्म।
जनाब साहब, अगर आप इस देश के सैनिक हो तो मैं समझता था कि दाल पतली होने के कारण ठीक है आप फॉर्मल तरीके से जा सकते थे, लेकिन इतना बड़ा जो है कि पूरी दुनिया में आप इस तरीके के आरोप लगाइए, लाखों परिवार ऐसे हैं जिनको दाल नसीब नहीं होती है।
आ रहे हैं पवन जी, आ रहे हैं।
आप तो फिर भी, फिर भी सौभाग्यशाली थे कि भारत माँ ने आपको पतली दाल खिलाई।
हम्म।
आपको ये चीज, आपको चुनाव लड़ना था, आप चुनाव लड़िए। हजारों, अगर आप ही को दाल पतली नहीं मिल रही थी, आपके बैरक में जितने होंगे सबको मिल रही होगी, और आपने दाल पतली मिल रही है और इसके कारण इस तरह का आप वीडियो बना देंगे, ठीक है, ये गलत है।
हम्म।
सिस्टम के थ्रू आप जाते, आप एक मिनट के लिए अगर आप भारत माँ के सपूत थे, सैनिक थे, तो आपको सोच लेना चाहिए था। शिवाजी महाराज जंगल जंगल भटके हैं, महाराणा प्रताप इस देश के राजा थे, अपने आप उन्होंने घास और रोटी खाना जो है मंजूर किया, लेकिन उन्होंने कभी न देश के इतिहास से, न अपने पूर्वजों से, न जनता से, न देश से उन्होंने कभी शिकायत नहीं की।
हाँ ठीक है। हम्म।
और आप शिकायत कर रहे हो, मेरा व्यू ये है।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
देखिए अजितेश, मैं आपको बताऊं, हमारी सेना में, हमारे देश में हम पिछड़े हैं, कुछ भी हैं मॉडर्न, कोई निगेटिव चीज नहीं है, मैं नहीं मानता हूं कोई निगेटिव चीज है।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप सेना में हो, आपको खाइयों में भी जो है लेटना पड़ता है, पेड़ पे भी चढ़ना पड़ता है, और इसीलिए पूरे देश की जनता आपको विशेष सम्मान देती है क्योंकि आप त्याग करते हो।
हाँ, बिल्कुल। हाँ। हाँ। हाँ।
और आप एक पतली दाल मिलने के कारण बौखला गए, तो मैं समझता हूं कि तेज बहादुर यादव जी का मोराल इतना हाई नहीं था कि वो त्याग कर सके। सेना का मतलब त्याग है, अपने प्राणों का न्यौछावर वो कर देते हैं, और आप तो मीठी दाल, मोटी दाल, गाढ़ी दाल खाने का लालच भी आप न्यौछावर नहीं कर पाए, तो जरूरत पड़ने पे आप अपने प्राण को कैसे न्यौछावर करते भारत माता के लिए, ये सोचने वाली बात है।
हाँ। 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 हाँ।
दूसरी चीज ये है कि बात अगर हुई तो जो भी पक्ष में या वो है उनको तुरंत उस चीज पे लेना चाहिए। हालांकि मैं ऐसा मानता हूं सेना में बड़ा उम्दा क्लास का खाना मिलता है। ये वही भारतीय सेना है जो एक मुट्ठी चने, एक मुट्ठी चने खा करके यहाँ का जवान एक हफ्ते तक लड़ता है।
बिल्कुल।
और तेज बहादुर यादव जी कौन सी कसौटी पे अपने आप को बोलेंगे गर्व के साथ कि मैं इस देश का वीर सिपाही हूं?
हम्म।
नेताओं की तो बात छोड़ ही दीजिए, आप नेताओं से भी उच्च है।
हम्म।
भारतीय सेना एक जवान, एक प्राइम मिनिस्टर, एक एमपी से भी ज्यादा उसका सम्मान व्यक्तिगत मैं करता हूं और देश की जनता करती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
सवाल यह है राजनेताओं ने क्या किया? इलेक्शन कमीशन ने बोला है कि सेना पे राजनीति नहीं होनी चाहिए, पक्ष विपक्ष दोनों, उसी को एक विपक्ष ने अपना कैंडिडेट बना दिया।
हम्म।
अच्छा, तीसरी चीज मैं और बोलता हूं, चलिए चुनाव लड़ना अच्छी बात है, लड़िए।
बिल्कुल।
आप इलेक्शन लड़ने जा रहे हो और छोटी छोटी गलतियां आप कर रहे हो, आप फार्म भर नहीं पाते हो ठीक से, तो आप क्या मंत्री और मिनिस्टर बनोगे?
हाँ। हाँ।
आप जब लड़ाई, अरे मिलिट्री की ट्रेनिंग से ही कुछ सीख लिया होता साहब, आप लड़ाई लड़ने जब जाओगे और आप बोलो कि मुझे बंदूक में गोली भरनी नहीं आती है, मुझे नाल साफ करने नहीं आती है, ये इलेक्शन भी तो एक लड़ाई है। आपको समाजवादी पार्टी के पास कोई ऐसा टैलेंट ही नहीं था कि कम से कम फार्म तो सही से भर देते ताकि कोई एक्सक्यूज नहीं मिलता इलेक्शन कमीशन को।
हाँ।
देखिए मैं एक चीज बताऊं, समाजवादी पार्टी के पास कोई ऐसा टैलेंट ही नहीं था कि कम से कम फार्म तो सही से भर देते ताकि कोई एक्सक्यूज नहीं मिलता इलेक्शन कमीशन को।
हम्म। हाँ।
देखिए मैं एक चीज बताऊं, कोई भी कमीशन हो, अगर आपने फार्म ठीक से भरा है ना, देखिए उंगली तभी लोग उठाते हैं जब आप गलती का मौका देते हैं, तो आप फार्म ठीक से नहीं भर पाए हो तो क्यों मंत्री मिनिस्टर बन रहे हो आप?
हम्म। जी। हाँ। हम्म, बिल्कुल।
ये इस केस की एनालिसिस है।
बिल्कुल। राजा राम वर्मा जी, आप कितना सहमत हैं इस बात से? और दूसरी बात, राजनीतिक पार्टियों ने क्या किया?
ये
एक सैनिक चुनाव लड़ने आया, चलिए मान लिया, और आपने उसे तुरंत कैप्चर कर लिया, गठबंधन तुरंत उसको पकड़ लेता, आप हमसे चुनाव लड़िए, अपना कैंडिडेट घोषित करने के बाद फायदा उठाने की कोशिश नहीं की उनका।
ये नहीं, इसमें कोई ऐसी बुराई, इसमें कोई बुराई नज़र नहीं आ रही है।
हाँ।
मेरे विचार से दोनों पक्ष देखने चाहिए। एक दोनों पक्ष देखने चाहिए।
दोनों पक्ष, जी बताइए।
एक सैनिक की अगर इस तरह की उसका कृत्य अगर निंदनीय कहा जाएगा तो मुझे तो लगता है कि ये तो मुझे तो लगता है कि ये
निंदनीय नहीं अक्षम्य है। निंदनीय नहीं अक्षम्य है। हज़ारों सैनिक मर गए, उन्होंने अपने प्राणों की आहुति दे दी और उनके परिवार, उनके घर वालों ने आज तक उफ नहीं किया, गर्व महसूस करते हैं। और इनको पतली दाल मिल गई, गाढ़ी दाल नहीं मिली तो उन्होंने शिकायत कर दी।
देखिए देखिए
जितने सेना के जवान शहीद हुए हैं, उनके परिवार वाले गर्व महसूस करते हैं, न कि शिकायत शिकायत करते हैं।
ये दाल ये केवल दाल का मामला नहीं है।
हम्म।
ये वहाँ पे बहुत सारी शिकायतें होती होंगी। ऐसा नहीं है कि ये कोई नई शिकायत हुई। जाने कितनी शिकायतें रोज
नहीं नहीं, लेकिन दरअसल
अरे सुनिए
लेकिन
आर्मी का
साहब,
एक
पहला उसूल तो अनुशासन ही है ना सर।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए।
लेकिन ये वहीं दबाया जा सकता था ये वहीं खत्म।
महाराणा प्रताप महाराणा प्रताप इसलिए महान है क्योंकि घास रोटी खाया, फक्र के साथ खाया,
ये
आर्मी का पहला रूल ही
उन्होंने कभी शिकायत नहीं की
ये ये मैं
अनुशासन है ना सर।
देश की जनता से,
मैं यही तो कहना
हाँ
अपने देश से।
चाहता हूँ। मिश्रा जी यही कहना चाहता हूँ ये नैतिकता केवल ये जो, जो नीचे स्तर के लोग हैं छोटी पोस्ट के लोग हैं उन्हीं के लिए लागू है।
लेकिन लेकिन हाँ सर, आर्मी नहीं सर, आर्मी का तो पहला रूल ही अनुशासन।
ये नैतिकता केवल उन्हीं के लिए लागू है। ये ये वो उच्च श्रेणी में कितना क्या कर रहे हैं लोग किस तरह की बातें कर रहे हैं
आर्मी में तो सिखाया अनुशासन जाता है सबसे पहले, सिखाया ही अनुशासन जाता है सर,
नहीं,
क्या क्या
सिखाया
सेना, सुनिए,
शिकायतें सुनने को मिलती
अनुशासन जाता है।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए वर्मा जी, पॉलिटिशियन को छोड़ दीजिए, मैं सेना की बात करता हूं।
हैं ये आज तक ये मुद्दा नहीं बना। ये मुद्दा बना ये मुद्दा बना दाल को लेके। क्यों?
आपने बॉर्डर फ़िल्म देखी होगी, सुनिए, अरे मेरी बात सुनिए, नहीं नेताओं की बात छोड़
सेना की बात है कहीं की बात करिए आप। ये ये एक ये
नहीं नहीं,
दीजिए, उनके अंदर तो कोई नैतिकता नहीं है, मैं मानता हूं।
एक ऐसा आदमी है।
मैंने भाई इसीलिए नेताओं को सम्मान नहीं मिलता है ना।
नैतिकता केवल इन्हीं के लिए लागू है। नैतिक नैतिकता सेना में किस तरह से क्या हो रहा है?
क्या हो रहा है सर, आप क्या बात कर रहे हैं? क्या हो रहा है, क्या बात कर रहे हैं, क्या हो रहा है?
हाँ बोलिए जरा, एक मिनट बोलने दीजिए, क्या हो रहा है सेना में बताइए।
आप आप सेना पर ऐसे बोल रहे हैं, क्या हो रहा है सर सेना में?
नहीं नहीं बताइए क्या हो रहा है सेना पे।
सेना
सर सेना का तो पहले ही दो शब्द सिखाए जाते हैं, दो
ये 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 मुद्दा यहाँ आना नहीं चाहिए था।
नहीं नहीं बताइए,
सेना
शब्द सिखाए जाते हैं,
आ गया है मुद्दा तो बताइए ना,
ये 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 मुद्दा वहीं पे
नहीं नहीं,
लोकतंत्र है, बताइए
खत्म।
दो शब्द आने चाहिए, दो
अगर सेना की कमी है ये ये
क्या कमी है,
शब्द आने चाहिए,
सेना की कमी है।
क्या कमी है सेना की, बताइए ना क्या
ये ये मुद्दा बाहर कैसे आ गया है? ये
दो शब्द आने
क्या कमी है,
सेना की कमी है।
चाहिए।
क्या कमी है सेना की, बताइए ना क्या।
ये ये मुद्दा बाहर कैसे आ गया है?
ये
ये सर दो
ये उसने
मुद्दा इसलिए आ गया, सुनिए मैं बता रहा हूं, ये मुद्दा इसलिए आ गया जब तेज बहादुर यादव जैसे जो सेना के लिए मोरली और इथिकली फिट नहीं थे, जब ऐसे लोग गलती से सेना में चले जाएंगे तो मुद्दे बाहर आ जाते हैं।
शब्द, दो शब्द सिखाए जाते हैं, एकता और अनुशासन।
मैं ये बोलता हूं, ये
ये सर दो
ये उसने
मुद्दा इसलिए आ गया, सुनिए मैं बता रहा हूं, ये मुद्दा इसलिए आ गया जब तेज बहादुर यादव जैसे जो सेना के लिए मोरली और इथिकली फिट नहीं थे, जब ऐसे लोग गलती से सेना में चले जाएंगे तो मुद्दे बाहर आ जाते हैं।
शब्द, दो शब्द सिखाए जाते हैं, एकता और अनुशासन।
मैं ये बोलता हूं। दूसरी चीज मैं ये बोलता हूं, उनका पास्ट देखिए क्या सही है क्या गलत है मुझे नहीं पता।
देखिए
देखिए मैं सबसे बड़ी चीज जो मानता हूं सेना के लिए, मैंने एक ही उदाहरण दिया और पूरे इंडिया में कोई राजनेता कोई अपने आप को एनालिस्ट बनने वाला हो तो उस उदाहरण पे आप खारिज कर दीजिए। महाराणा प्रताप राजा थे, उन्होंने घास खाई, घास रोटी खाई ज़िंदगी भर। उन्होंने और उनके परिवार ने, उनके प्रजा ने, उनकी प्रजा जो उनको फॉलो करती थी, आज भी सड़कों के किनारे टेंट लगा के रहती है। उनका यह मानना है कि हमारे राजा अगर महल में नहीं रहे तो हम घर में नहीं रहेंगे। आपको पता नहीं होगा, पीढ़ी दर पीढ़ी 500 साल पहले से आज भी वो सड़क पे रह रहे हैं, लेकिन न उन्होंने देश से शिकायत की, न अपने परिवार से शिकायत की। भारत त्याग की भूमि है। आई वॉर्न, आई रिपीट, समझे कि नहीं? दाल पतली थी तो आपको शिकायत प्रॉपर लहजे में करनी चाहिए। पहली चीज, कितना बड़ा आप, आपने क्या कर दिया आपको पता है? केवल हीरो बनने के लिए, मीडिया में छाने के लिए क्या बात कर रहे हैं सर आप? आपने पांच हजार साल, रामचंद्र जी चौदह साल वनवास में घूमते रहे, उन्होंने कभी शिकायत नहीं की, ना अपनी माता से ना अपने पिताजी से, कभी किसी से। कितने उदाहरण दूं सर, हरिश्चंद्र ने बिना कफन लिए अपने लड़के लड़के के मृत शरीर को जलाने की अनुमति नहीं दी। कितने उदाहरण आप मुझसे चाहते हो? और केवल ये बोल देना कि लोकतंत्र है तो हर चीज करने की, साहब लोकतंत्र है, लेकिन सबसे पहले उसके लोकतंत्र के पहले हमारा इथिक्स है, समझे कि नहीं?
बिल्कुल, मैं मैं यही कह रहा था, राजा राम वर्मा जी मैं यही कह रहा था, आर्मी में तो आर्मी में तो जाने से पहले ही दो शब्द सिखा दिए जाते हैं, एकता और अनुशासन, और
आत्मा की आवाज है, पहले आत्मा की आवाज को सुनना चाहिए।
ठीक है
शायद उन्होंने किया
नहीं,
ठीक है।
वो अनुशासन में नहीं था,
गौरव, देश का गौरव
मैं मेरा यही
वो नहीं था।
पहले सिखाया जाता है।
मैं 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 इस बात से सहमत हूँ।
दूसरी बात ये था सर, दूसरी बात ये थी, दूसरी बात सर ये थी कि चलिए हो गया, जो होना था वो हो गया, आप वाराणसी पहुंचते हैं, आप चुनाव फाइट करते थे, ये भी आपका अधिकार है, आप बिल्कुल करिए, लेकिन इसके बाद गठबंधन ने क्या किया?
हम्म हम्म हम्म।
गठबंधन को अगर इतना तेज बहादुर से प्यार था और इतना ही चाहते थे कि वो चुनाव लड़ें और वो जीतें, तो अखिलेश यादव किसी सेफ सीट से चुनाव लड़वा देते और जितवा देते, या फिर अपना कैंडिडेट बैठवा देते। आपने क्या किया? एक सैनिक चुनाव लड़ने के लिए आपने क्या किया?
जवाब ही नहीं है साहब किसी के पास।
नहीं देखिए जवाब
सेफ सीट से लड़वा देते सर,
नहीं नहीं ये
अरे राज्यसभा से
मैनपुरी से लड़वा देते,
ये एक देखिए
भेज देते, एमपी बना के राज्यसभा से एमपी बना के भेज देते ना, एमपी राज्यसभा से एमपी बनवा देते,
मैनपुरी से, मैनपुरी से लड़वा देते सर, मैनपुरी से लड़वा देते।
अब
थोड़ा त्याग कर लेते एक सीट का आप लोग, कोई भी पार्टी हो।
आप आप अब देख आप इस तरह के जो सलाह है सलाह और ये सब कि हम लोग यहाँ बैठ के
हाँ।
नहीं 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 सर, हम एथिक्स पर बात कर रहे हैं,
पॉलिटिकल लोगों को एक सलाह दे ये कर लेते वो
सर सलाह नहीं दे
आपके भी अपने
कर लेते
रहे, हम
विचार हैं।
ये ये
मुद्दे की एनालिसिस कर रहे हैं सर,
हाँ
ये एनालिसिस तो ये कुछ भी हो सकता था।
हम मुद्दे की एनालिसिस कर रहे हैं।
अगर वो चुनाव मतलब वो नहीं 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 गलत गलत की ऐसी कोई नहीं है।
हाँ, गलत किया ना राज गठबंधन ने, बिल्कुल खेला एक सैनिक के साथ, और इन्होंने जो किया, देखिए जो पर्चा रद्द हुआ उस पर भी हम यही कहेंगे कि जो पक्षपात के आरोप लग रहे हैं, भले किसी पर लगे कि पर्चा कैसे रद्द हो गया, किसी का क्यों नहीं हुआ, वो भी गलत है। लेकिन सर एक सैनिक के साथ राजनीतिक पार्टियों ने यही व्यवहार किया,
नहीं सैनिक के साथ ये किया तो ये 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 फ़ायदा नहीं हुआ ये नहीं, ये फ़ायदे ये कोई फ़ायदे और उसकी बात नहीं है।
फायदा उठाया ना उसका, उसका फायदा उठाया, उठा नहीं पाए। बिल्कुल थी सर,
वर्मा सर दिल
अगर वो
बिल्कुल थी सर,
की बात
नहीं
मानिए
बोलिए। देखिए आप उस खानदान से बिलोंग करते हैं, वर्मा मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य उनके वंशज हैं।
नहीं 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 इस तरह देखिए इस तरह नहीं नहीं यहाँ
आप चंद्रगुप्त मौर्य को सोचिए, वो पैदल चला, उसने कभी शिकायत नहीं की, न चाणक्य से की, न अपने देश से किया।
नहीं ये ये एक निष्पक्ष बहस जिसमें इस तरह की बातें करना कोई वो नहीं है कि कोई ने, हाँ हम हम लोग
हाँ वही मैं निष्पक्ष ही हम लोग होकर रहकर बात कर रहे हैं इसीलिए इसीलिए इस बात का ज़िक्र कर रहा हूँ कि कम से कम बिल्कुल हाँ इसीलिए इसीलिए इस पर बात कर रहा था कि कम से कम इस पर जवाब नहीं नहीं निकलेगा क्योंकि जो कुछ भी हुआ
जवाब नहीं है किसी के पास, खत्म करिए, आप दूसरे दूसरे मुद्दे पे बात करिए।
नहीं ये जहाँ ले जा रहे हैं आप वहाँ नहीं निकलेगा।
वो वाकई में हाँ।
ये ये
नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं ले जा रहा सर
अरे
जिसको आप ये कि ये मौर्य
मैं कहाँ ले जा रहा हूँ?
लॉजिक हो तो
और यहाँ
नहीं नहीं
बात करिए, मैं तैयार हूँ बात करने के
ये या जहाँ ले जा रहे वहाँ
नहीं नहीं सुनिए ना
लिए।
वहाँ इस देश में जवाब निकलेगा ही नहीं इसका।
हाँ। नहीं हम अगर देखिए देश में निकले या ना निकले
ये इस मुद्दे को जहाँ ले जा रहे हैं
हाँ तो जवाब निकालने का तरीका यही है कि
देश में
ये
वीडियो बना के
देश में निकले या ना निकले
ये ये ये
वायरल कर दो।
ठीक है।
प्रज्ञा ठाकुर पे क्वेश्चन नहीं लग रहा है
अरे वो
नहीं बिल्कुल लग रहा है।
कि उसको क्यों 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 टिकट उस पे एक जो
सैनिक नहीं है भाई, उनके और एक सैनिक में बहुत बड़ा फ़र्क है सम्मान का। एक सैनिक आ जाता है जिसकी तनख्वाह भले बीस हज़ार रुपए हो,
ये ये बिल्कुल ये गलत बात है। ये चुनाव लड़ने के लिए
नहीं sir
लेकिन एक सम्मान पाता है उसके
लोकतंत्र के लिए
sir
लिए,
चु, चुनाव लड़ने
sir
उसके त्याग के कारण।
के चुनाव लड़ने के लिए टिकट देने के लिए सबके साथ एक जैसी मान्यता होनी चाहिए।
sir sir Raja Ram Verma जी कम से कम राजा राम वर्मा जी कम से कम अब तेज बहादुर भले ही वो जो, जैसे भी जो भी है उनमें और प्रज्ञा ठाकुर में कंपैरिजन मत करिए सर।
अरे एक सैनिक और प्रज्ञा ठाकुर की तुलना ही मत करिए सर।
जो जैसे भी जो भी है उनमें और प्रज्ञा ठाकुर में कंपैरिजन मत करिए सर।
अरे एक सैनिक और प्रज्ञा ठाकुर की तुलना ही मत करिए सर।
उनमें तुलना क्या करेंगे आप?
प्रज्ञा जी की प्रज्ञा प्रज्ञा और एक सैनिक की कोई तुलना नहीं है। एक सैनिक मेरे नजरों में अतुलनीय है किसी एमपी और मिनिस्टर के कंपैरिजन में भी। मैंने पहले ही बोल दिया, राजनेताओं की तो बात ही मत करिए, इनके लिए हर चीज जायज हो, चाहे प्रज्ञा ठाकुर हो, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे कोई भी हो।
हम्म।
एक सैनिक का सम्मान सदियों से इस देश में, चाहे गीता रही हो, चाहे रामायण रही हो, चाहे अरे रावण जो पहले तो यह भी होता था कि दुश्मनों के सैनिकों का सम्मान करते थे, और हमारे सेना की परंपरा है, सारे मेजर लोग, सारे सैनिक बोलते हैं कि दुश्मन का भी सैनिक अगर वीरता से मरता लड़ता है तो हम उसका सम्मान करते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
और यहाँ अपने देश में <laughs> सर क्या बात कर रहे हैं, राजनेता लोग कहाँ से कहाँ लेके जा रहे हैं।
चल।